जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सूर्य और गुरु की बदली हुई चाल से धनु राशि के लोगों को क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, क्योंकि सूर्य यहाँ अपनी उच्च राशि मेष में विराजमान है और आपके पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति अपनी स्वराशि मीन में विराजमान है और आपके चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। तो यहाँ ये दोनों ग्रह आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या प्रभाव डालेंगे, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों ज्योतिष में सूर्य को राजा की पदवी प्रदान की गई है और ज्योतिष के अनुसार सूर्य आत्मा और पिता का प्रतिनिधित्व करता है और ग्रहों की इनसे दूरी या नजदीकी उन्हें अस्त भी कर देती है। सूर्य सृष्टि को चलाने वाले प्रत्यक्ष देवता का रूप है और कुंडली में सूर्य को पूर्वजों का प्रतिनिधि भी माना जाता है और व्यक्ति की आजीविका में सूर्य सरकारी पद का प्रतिनिधित्व करता है, व्यक्ति को सिद्धांतवादी बनाता है। इसके अतिरिक्त सूर्य कार्य क्षेत्र में कठोर अनुशासन अधिकारी, उच्च पद पर आसीन अधिकारी, प्रशासक और समय के साथ उन्नति करने वाला बनाता है। और देवगुरु बृहस्पति को नवग्रहों में सबसे अधिक शुभ ग्रह माना जाता है। गुरु मुख्य रूप से आध्यात्मिकता को विकसित करने के कारक हैं और गुरु जीवन के अधिकतर क्षेत्रों में सकारात्मक ऊर्जा प्रदान करने में सहायक होते हैं। गुरु हमेशा जातक को आशावादी बनाते हैं और निराशा को जीवन में प्रवेश नहीं करने देते हैं। गुरु के मित्र ग्रह सूर्य, चंद्र और मंगल हैं और गुरु के साथ शनि सम संबंध रखता है। गुरु को मीन और धनु राशि का स्वामित्व प्राप्त है और यहाँ गुरु अपनी स्वराशि मीन में ही विराजमान है। तो यहाँ बारह वर्षों के बाद देवगुरु बृहस्पति की अपने घर में वापसी हुई है और गुरु का यहाँ विराजमान होना आपके लिए शुभ परिवर्तन देने का कार्य करेगा। जो लोग आयात निर्यात के कार्य करते हैं या अपना कोई व्यापार व्यवसाय कर रहे हैं, उन्हें सकारात्मक फल की प्राप्ति होगी। यदि आप किसी नए प्रोजेक्ट पर कार्य कर रहे हैं या कोई प्लानिंग कर रहे हैं तो वहां भी आपको सफलता प्राप्त होगी।
तो यहाँ गुरु आपको कार्य क्षेत्र में कई तरह के अप्रत्याशित परिणामों का सामना करवाएँगे। मित्रों और संबंधियों से किसी सुखद समाचार की प्राप्ति होगी। जमीन जायदाद से जुड़े मामले हल होंगे। मकान वाहन का भी क्रिया करना यदि चाह रहे हैं तो उस दृष्टि से भी ग्रह फल अनुकूल रहेगा। शैक्षणिक कार्यों में पूर्ण सफल होंगे। तो यहाँ छात्रों को भी अच्छे परिणाम की प्राप्ति होगी। और सूर्य यहाँ आपके प्रेम संबंधों, आनंद, सुख, रोमांस के पंचम भाव में विराजमान है। तो यहाँ आपका दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा होगा, पारिवारिक रिश्तों में सुधार होगा, आपसी सामंजस्य बढ़ेगा और कार्य क्षेत्र में अच्छा लाभ मिलेगा। यह अवधि आपको कार्यस्थल पर अच्छा मान सम्मान देने का काम करेगी। आपका नाम और लोकप्रियता बढ़ेगी। इस दौरान जो इस राशि के लोग जॉब करते हैं, उन्हें वेतन वृद्धि या पदोन्नति में सफलता मिलेगी। धन पक्ष की बात करें तो यह समय आपके लिए आर्थिक मजबूती लाने वाला होगा। कुल मिलाकर सूर्य और गुरु की यह स्थिति आपके लिए अच्छे बदलाव लेकर आएगी। इस राशि के जो लोग अविवाहित हैं, विवाह के प्रस्ताव आने की संभावना होगी और जो लोग नव दंपति हैं, उनके यहाँ संतान के योग बनेंगे, जिससे घर में खुशी का माहौल होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।